हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल एवरीडे फोकस में। प्यारे दोस्तों, बहुत बड़ी वैकेंसी लेकर आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, परमानेंट सरकारी नौकरी लेकर आ चुका हूं। central university rajasthan की तरफ से ये वैकेंसी अभी अभी रिलीज की गई है। नर्सिंग ऑफिसर के लिए, Attendant के लिए, MTS के लिए, cook, driver, LDC, UDC, pharmacist, इसी की तरह और भी विभिन्न पदों पर वैकेंसी जो है निकाली गई है। सभी लोग अप्लाई कर सकते हो। एएनएम, जीएनएम, दसवीं पास, BSc nursing, MSc nursing, DMLT, D pharma, B pharma, BTech, MTech, सभी लोग जो है अप्लाई कर सकते हो। पूरा वीडियो आप लोग जरूर देखिए क्योंकि ये भर्ती सभी राज्यों के लिए रखी गई है। 17 अप्रैल 2020 तक जो है आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा गया है, फॉर्म बिल्कुल ऑनलाइन है, आप लोग जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। और बिल्कुल दोस्तों परमानेंट जॉब है। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बगल का बेल आइकन घंटा भी प्रेस कर दो। साथ ही इस वीडियो को एक बार अपने दोस्तों को शेयर कर दो। चलिए लेके चलता हूँ नोटिफिकेशन पर। तो दोस्तों इसका सिलेबस वाली वीडियो मैं अलग बनाऊंगा, ठीक है, सिलेबस वाली वीडियो आपको अलग मिलेगी। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने नोटिफिकेशन जो है वो डाउनलोड कर रखी है, यहाँ पे ओपन कर रखी है, नोटिफिकेशन देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो 10 अप्रैल 2020 से लेकर 17 अप्रैल 2020 तक जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। 10 अप्रैल से लेकर 17 अप्रैल 2020। और एप्लीकेशन फ़ीस लग रही है पंद्रह सौ रुपये जनरल ओबीसी के लिए, बाकी सात सौ पचास रुपये S C S T P W D के लिए यहाँ पर लग रही है। और इसकी दोस्तों ऑफिशियली वेबसाइट देख सकते हो, यहाँ पर मैं बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को अप्लाई करना है। यहाँ पे जो है ऑफिशियली जो है इसका वेबसाइट भी देख सकते हो, ठीक है। नीचे आने पे यहाँ पे आप लोग गाइस देख सकते हो फॉर्म जो है 16 मार्च 2020, यहाँ पे डेट आप लोग देख सकते हो, एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लोग जो है देख सकते हो। और ऊपर यहाँ पे central university of rajasthan, tehsil Kishangarh, Ajmer, Rajasthan pin code दिया गया है 305817। यहाँ से इसका एड्रेस है और यहाँ से वैकेंसी जो है निकाली गई है और बिल्कुल परमानेंट निकाली गई है। Online application are invited from the eligible Indian citizens in the apply various non teaching position in the university. मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। हाँ, उसके बाद जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे देख सकते हो position under direct recruitment. Direct recruiting, direct recruitment का मतलब होता है सीधी भर्ती, यानी कि परमानेंट। और दोस्तों ये भर्ती जो निकाली गई है बिल्कुल परमानेंट निकाली गई है, सरकारी नौकरी है। तो आप लोग अच्छे से पूरा वीडियो देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। एडवर्टाइजमेंट फॉर वेरियस पोस्ट जो है Non_Teaching_Post के लिए रखी गई है। टोटल पोस्ट यहाँ पर 49 देख सकते हो होने वाली है। ग्रुप एक यहाँ पे पोस्ट देख सकते हो रखी गई है।
Deputy librarian, information scientist, system analysis, medical officer के लिए रखी गई है। मेडिकल ऑफिसर फीमेल के लिए यहाँ पर वैकेंसी जो है रखी गई है। ग्रुप बी की ग्यारह वैकेंसी रखी गई है, जिसमें नर्सिंग ऑफिसर रखी गई है, junior translator assistant, senior technical assistant, private secretary. साथ ही ग्रुप सी की यहाँ पे चौंतीस वैकेंसी जो है रखी गई है। Technical assistant, pharmacist, laboratory assistant, UDC, LDC है, driver, cook, MTS, kitchen attendant, library attendant, laboratory attendant, dresser के लिए यहाँ पर वैकेंसी जो है रखी गई है। देख सकते हो, ठीक है। यूआर में वैकेंसी जो है रखी गई ज़्यादातर, क्योंकि सभी लोग जो अप्लाई कर सकते हो। यूडी की UDC के लिए यहाँ पर तीन यूआर के लिए, एक ओबीसी, एक एससी के लिए, Dresser के लिए एक यूआर के लिए रखी गई है, MTS के लिए एक यूआर के लिए और एक ओबीसी के लिए, लेबोरेटरी Attendant के लिए एक यूआर, एक ओबीसी, फार्मासिस्ट के लिए एक वैकेंसी यूआर के लिए रखी गई है और इसी तरह से वैकेंसी ज़्यादातर यूआर के लिए रखी गई है। अनरिजर्व वैकेंसी यहाँ पे रखी गई है। मेडिकल ऑफिसर फीमेल के लिए यूआर के लिए एक वैकेंसी जो है रखी गई है। आप लोग अच्छे से यहाँ पे देख सकते हो गाइज, ठीक है। क्वालिफिकेशन देख लो। क्वालिफिकेशन में ग्रुप ए के लिए दोस्तों M E, M Tech, B B Tech, M S C वाले, मास्टर डिग्री, पीएचडी वाले जो है अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। मेडिकल ऑफिसर के लिए एमबीबीएस होना चाहिए, एमसीआई से रिकॉग्नाइज होना चाहिए, ठीक है। एमबीबीएस वाले जो हैं, एमबीबीएस महिला अप्लाई कर सकती है मेडिकल ऑफिसर फीमेल के लिए। चालीस वर्ष यहाँ पे रखी गई है। ग्रुप बी के लिए यहाँ पर देख सकते हो बैचलर डिग्री मांगा गया है प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए, और नर्सिंग ऑफिसर के लिए यहाँ पर जीएनएम वाले और बीएससी नर्सिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी नर्सिंग के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, लेकिन जीएनएम के लिए यहाँ पर किसी रेपुटेड हॉस्पिटल के हॉस्पिटल में दो साल का जो है एक्सपीरियंस चाहिए। तो जीएनएम के लिए दो साल का एक्सपीरियंस रहेगा। बीएससी नर्सिंग के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं रहेगा। नर्सिंग ऑफिसर के लिए एक वैकेंसी यूआर के लिए रखी गई है। इसका मतलब सभी लोग जो है अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे अधिकतम थर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है एज लिमिट, साथ ही S C, S T, O B C वालों को छूट मिलेगी। बाकी जो जितने भी टेक्निकल असिस्टेंट है उसमें B M A, M Tech वाले, बी टेक वाले अप्लाई जो है कर सकते हैं। जूनियर ट्रांसलेटर के लिए यहाँ पर मास्टर डिग्री मांगा गया है और मास्टर डिग्री असिस्टेंट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बैचलर डिग्री मांगा गया है। ग्रुप सी के लिए टेक्निकल असिस्टेंट के लिए देख सकते हो, इसमें एमएससी मांगा गया है, बैचलर डिग्री मांगा गया है। बी बी टेक और बी वाले जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। फार्मासिस्ट के लिए यहाँ पर डी फार्मा और बी फार्मा दोनों लोग अप्लाई कर सकते हो। फार्मासिस्ट के लिए डिप्लोमा इन फार्मेसी और बैचलर डिग्री इन फार्मेसी ये दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और UDC के लिए, UDC कलर के लिए अपर डिवीज़न क्लर्क के लिए यहाँ पर बैचलर डिग्री मांगा गया है। लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए बैचलर डिग्री मांगा गया है, ठीक है। LDC के लिए यहाँ पर बैचलर डिग्री मांगा गया है। और भी कोई प्रॉब्लम है क्वालिफिकेशन से रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं अच्छे से रिप्लाई दूंगा। ड्राइवर के लिए यहाँ पर दसवीं पास होना चाहिए, साथ ही आपके पास मोटर व्हीकल से, ठीक है, लाइसेंस होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस रहे, रहना चाहिए। और नीचे आओगे ना तो कुक के लिए देखो एक साल, कुक के लिए दो साल का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए कुकिंग में, और दसवीं पास होना चाहिए। MTS के लिए दसवीं पास होना चाहिए या आईटीआई पास होना चाहिए। दसवीं वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई नहीं कर रखे हो फिर भी अप्लाई कर सकते हो। किचन Attendant के लिए यहाँ पर दसवीं वाले अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। लेबोरेटरी Attendant के लिए बारहवीं वाले, बारहवीं वाले अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही लाइब्रेरी साइंस से सर्टिफिकेट होना चाहिए। लेबोरेटरी Attendant के लिए बारहवीं वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों Dresser के लिए यहाँ पर एक वैकेंसी रखी गई है यूआर के लिए, इसमें दसवीं वाले अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास नॉलेज होना चाहिए फर्स्ट एड का, फर्स्ट एड का आपके पास नॉलेज होना चाहिए, साथ ही एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी हॉस्पिटल में ड्रेसिंग से रिलेटेड, ठीक है। और जिन्होंने बारहवीं कर रखा है, ठीक है, जिन्होंने बारहवीं कर रखा है बायोलॉजी सब्जेक्ट से, उनको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। कोई भी आपको डाउट है, कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो आप लोग जो है कमेंट कर सकते हो। और दोस्तों आपका स्किल टेस्ट कैसे होगा, रिटन टेस्ट कैसे होगा, सिलेक्शन कैसे होगा, कितने मार्क्स का होगा, कैसे सिलेबस होगा, कब एग्ज़ाम होगा, पूरी पूरी जानकारी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अलग से मैं एक वीडियो लेकर आ रहा हूं, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपका कैसे एग्ज़ाम होगा और रिटन टेस्ट का सिलेबस क्या है, पूरी जो है जानकारी दूंगा। तो इस तरह से जो है आप लोग अपना क्वालिफिकेशन देख सकते हो और यहाँ पे वैकेंसी जो है देख सकते हो। वैकेंसी कैटेगरी वाइज थोड़ी कम है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे वैकेंसी रखी गई है, बट ये central university rajasthan की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। बिल्कुल दोस्तों केंद्र सरकार की जॉब है, इससे अच्छी जॉब आपको नहीं मिलने वाली है। central university of rajasthan की तरफ से देख सकते हो जो है वैकेंसी ये निकाली गई है, ठीक है दोस्तों। और भी कोई डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग जो है कमेंट कर सकते हो। इससे पन-, दस अप्रैल से लेकर सत्रह अप्रैल दो हज़ार बीस तक जो है अप्लाई कर सकते हो। जनरल ओबीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये, सात सौ पचास रुपये S C S T P W D के लिए रखी गई है। महिलाओं के लिए भी यहाँ पर सात सौ पचास रुपये रखी गई है, ठीक है। वैसे यहाँ पे कोई दी नहीं गई है बट जो है, और कैसे अप्लाई करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने ऑफिशियली वेबसाइट ओपन कर रखी है राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय। इसका जो है लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। वहाँ पे जैसे आप लोग जाओगे तो नीचे देख सकते हो रिक्रूटमेंट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो आपको नीचे चले जाना है। नीचे चले जाने के बाद देख सकते हो नॉन टीचिंग रिक्रूटमेंट है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो recruitment advertisement number five four one three, date सोलह मार्च दो हज़ार बीस, वेरियस नॉन टीचिंग पोजीशन, इस पर आप लोगों को जो है क्लिक कर देना है। नोटिफिकेशन भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। नोटिफिकेशन के लिए इस पर क्लिक करना है, रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट और एडवर्टाइजमेंट डिटेल्स पे आप लोगों को क्लिक करना है और अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हो तो। जैसे अप्लाई ऑनलाइन पे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से ऑप्शन जो है निकल के आ रहा है। साइन अप करना है, उसके बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना है और डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, उसके बाद पेमेंट करना है। ये तीन चरण आपका है, ठीक है। इस तरह से जो है आप लोग कर सकते हो। इस पे मूव टू नेक्स्ट स्टेप पे आपको क्लिक करना है और जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो रजिस्टर नाउ का ऑप्शन आ जा रहा है। रजिस्टर पहले आपको करना है, देख सकते हो इस तरह से ऑप्शन आ गया है, ठीक है। इसको अच्छे से फिल करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, उसके बाद कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू के बाद आप लोग अपना पेमेंट करना है और जो फॉर्म आपका है सबमिट हो जाएगा। किसके लिए अप्लाई करना है यहाँ पे भी आप देख सकते हो, मिस्टर लगाओ, यहाँ पे नेम लिखो, last name, mobile number, email address, date of birth, mother name, father name, Indian, other, जो भी है आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इसका नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही बगल का बेल आइकन घंटा भी प्रेस कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.